स्वामी विवेकानंद जी ने अखंडानंद जी महाराज को कहा, देखो गंगा, मेरा चरित्र भ्रष्ट हो गया है, तू मुझे छोड़ दे, कुसंग में मत रख। तो फिर Swami Akhandananda जी महाराज क्या, अरे तुम्हारे चरित्र से मुझे क्या लेना देना, मैं तुमको प्यार करता हूँ, जैसा भी तुम्हारा चरित्र हो मैं तुमको छोड़ने वाला नहीं हूँ। तो स्वामी विवेकानंद मुश्किल में पड़े, सब कुछ आर्गुमेंट बेकार जा रहा है। फिर उन्होंने कहा, देखो ठाकुर ने मुझे विशेष एक मिशन दिया है मेरे जीवन में, और वो मिशन को मुझे प्राप्त करना है, उसके लिए मुझे कुछ समय अलग रहना पड़ेगा। तब Swami Akhandananda जी महाराज समझ गए, ठीक है, मैं तुम्हारे बीच में नहीं आऊँगा, तुम्हारे बिना मेरा मन एक, मेरा दिल एकदम तड़प रहा था, इसलिए मैं आ गया, तुम्हारा दर्शन हो गया, अभी मेरा दिल में तसल्ली हो गई, ठीक है, अब तुमको जहाँ जाना हो जाओ जाओ, मैं तुम्हारा पीछा नहीं करूँगा। और फिर स्वामी विवेकानंद जी बहुत ही शांत होते, बहुत ही आ, संतोष उनको मिलता है। और फिर स्वामी विवेकानंद जाते हैं वहाँ से, मांडवी से भुज, और एक दिन बाद Swami Akhandananda जी भी भुज जाते हैं। और Swami Akhandananda जी बोलते हैं अपनी किताब में, स्मृति कथा में, अपने, आ, उन्होंने खुद ने ऑटोबायोग्राफी लिखी है, उसमें लिखते हैं कि फिर मैं वहाँ दीवान जी के यहाँ पर आ, मैं रह रहा था। मैं दीवान जी के यहाँ रह रहा था, इसका मतलब ये होता है कि स्वामी विवेकानंद जी वहाँ पर नहीं थे। तो स्वामी जी कहाँ रह रहे थे? मुझे लगता है हमें हमें यह अंदाज हम लग कर सकते हैं कि वे महाराजा के साथ ही वहाँ राजमहल में ही रह रहे होंगे, दरबारगढ़ जो है उसमें रह रहे होंगे। क्योंकि यदि गेस्ट हाउस में रहते, स्टेट गेस्ट हाउस में, तो वहाँ पर Swami Akhandananda जी स्वामी विवेकानंद एक साथ रह सकते थे। माने यदि मान लो स्वामी विवेकानंद जी एक दिन पहले गए, उनको यदि स्टेट गेस्ट हाउस में रखा रहता तो Swami Akhandananda जी भी वहाँ पर रह सकते थे। परंतु ये वो पाल पैलेस में थे, इसलिए स्वामी विवेकानंद जी को संकोच हुआ कि कैसे उनको बोलूँ राजा को कि इनको भी ले लो, हो सकता है तो जो भी हो, परंतु Swami Akhandananda जी वहाँ पर थे। वो दीवान जी का जो मकान है वो ठीक हमारा जो दरबारगढ़ है, पुराना राजमहल, उसके ठीक सामने है। उसको सबको ले चर्चा हो रही है, उन सबको मेमोरियल बनाने के लिए बहुत प्रयत्न है। वो दीवान जी जिस मकान में रहते थे वो अभी बाद में कोर्ट कचहरी हो गई, सरकार की कचहरी, सरकारी कचहरी, बिल्डिंग पूरी लोग तोड़ने वाले थे। फिर हम लोगों ने उसको बहुत रिप्रेजेंटेशन दे करके बिल्डिंग का डिस्ट्रक्शन अभी हमने रुकवा दिया है। बहुत पुरानी बिल्डिंग है और भूकंप में और भी ज़्यादा नुकसान हुआ था, उसको खाली पड़ी हुई है, उसको हम लोगों ने रुकवा दिया है। प्रयत्न चल रहा है उसको मेमोरियल बनाने के लिए। दरबारगढ़ में कम से कम इतना बड़ा दरबारगढ़ तो हम ले भी नहीं सकते, और पता नहीं वो तो टूरिज़्म गवर्नमेंट क्या करेगा, क्या गवर्नमेंट ऑफ गुजरात क्या करेगा, परंतु कम से कम उसके एक, एक पोर्शन यदि वो स्वामी विवेकानंद का एग्जीबिशन उसमें लग जाए, फोटो लग जाए, ये हमने प्रयत्न किया है। अभी प्रेजेंट जो महाराजा हैं उनको हमने यह अनुरोध किया है। एनीवे, तो अब ये स्वामी विवेकानंद जी और ये दोनों यहीं पर भुज में रहते थे, साथ में रहते थे, सामने सामने, इधर ये महल में थे, ये दीवा, दीवान जी के बंगले में थे। एक दिन स्वामी विवेकानंद ने कहा अखंडानंद जी महाराज को कि चलो यहाँ से हमको चले जाना चाहिए। Swami Akhandananda जी बोले, क्यों ऐसा इतना जल्दी, अभी तो आए हैं हम लोग। अखंडानंद जी बोला, फिर स्वामी जी ने बोला, अरे मैंने एक बात सुनी है, ये तो बहुत ही भयानक बात है। क्या बात सुनी? बोले, ऐसा बात सुनी कि यहाँ पर ये आनंद आश्रम नाम के एक साधु आए थे पच्चीस साल पहले, और वे बहुत पढ़े लिखे थे, विद्वान थे, और राजा के साथ उनकी बहुत मैत्री हो गई और वो राजा को सभी चीज़ में सलाह देने लग गए। तो उस समय ऐसी ऐसी एक प्रथा थी, कुप्रथा, कि राजा सब जितने जितने छोटे छोटे जमींदारी को, वो छोटे छोटे जमींदारों को वो उनका जो जो हिस्सा था वो उनको दे देते थे, कॉन्ट्रैक्ट पे दे देते थे। और फिर ये लोग प्रजा के बहुत टैक्स वसूल करते थे और त्राही त्राही हो गई थी प्रजा। पर इनको तो थोड़ा सा बस दस दस परसेंट दे देना पड़ता था, बाकी सब वो लोग अपने पास रख लेते थे। ऐसा बहुत टैक्स वसूल करते थे। तो उन्होंने ये प्रथा बंद करवा करके कहा, नहीं, ब्रिटिश गवर्नमेंट में जैसी प्रथा है, सेंट्रलाइज्ड एडमिनिस्ट्रेशन आप कीजिए और ये ज़मींदारों के चंगुल से गांव वालों को बचाइए। तो इस प्रकार से तो ये तो हो गया, उससे प्रजा को तो बड़ी शांति मिली। पर इधर ये जितने इनके दरबारी थे जो कि इस प्रकार से कॉन्ट्रैक्ट लेते थे, इनको बहुत ही बुरा लगा कि ये सन्यासी कहाँ से आ चढ़ा, हमारे पेट पर लात मारता है। फिर एक बार उन्होंने उसके खाने में जहर मिला दिया और वो मर गए। बोले देखो भाई, अभी राजा जिस प्रकार से हमको प्यार कर रहा है, इतना अधिक प्यार कर रहा है, इतना अधिक हमारी देखरेख कर रहा है, तो प्रजाजनों को तो ये दरबारी लोग तो इसको देख नहीं सकेंगे, सहन नहीं कर पाएंगे। और फिर हम लोग की भी यही गति होगी जो उस सन्यासी की हुई है, पहले ही हम लोग यहाँ से चल दें। और फिर Swami Akhandananda जी, स्वामी विवेकानंद दोनों चलते हैं, जाते हैं फिर से मांडवी में। मांडवी में लगभग पंद्रह दिन एक साथ रहते हैं। वो कहाँ रहते हैं हमें पता नहीं है, उसकी भी खोजबीन चल रही है। मोस्ट प्रॉबली एक बिल्डिंग है जो कि उस समय सरकारी गेस्ट हाउस था, अभी एक सरकारी ऑफिस है, तो उसके लिए प्रयत्न चल रहा है उसको खोजबीन करके उसको भी मेमोरियल बनाने के लिए। तो बाद में वहाँ पर एक पंद्रह दिन वहाँ रह कर के, मांडवी में रह कर के, फिर स्वामी जी वहाँ से चले गए पोरबंदर। और कुछ दिनों बाद ये अखंडानंद जी भी उनके पीछे पीछे फिर पोरबंदर गए और दोनों एक साथ शंकर पांडुरंग पंडित के भोजेश्वर बंगले में रहे। ये भोजेश्वर बंगलो अभी मेमोरियल बन गया है, विवेकानंद मेमोरियल, रामकृष्ण मिशन की ऑफिशियल ब्रांच हो गई है। इसकी कहानी, ये सब कहानी बाद में डिटेल में आएगी। अभी जल्दी जल्दी से पहले अखंडानंद जी महाराज की कहानी पूरी करें, फिर उसके बाद में फिर ये सब कहानी कहेंगे। तो ये पोरबंदर के शंकर पांडुरंग पंडित थे, ये अत्यंत विद्वान थे। अथर्ववेद का उस समय कमेंट्री उस पर लिख रहे थे, स्वामी विवेकानंद की मदद भी उन्होंने ली थी। और स्वामी विवेकानंद जी ने अखंडानंद जी महाराज को कहा था, in the whole of India he had not seen Pandurang, he had not seen anybody equal to Pandurang in Vedic learning. कि वैदिक वैदिक ज्ञान में पांडुरंग, शंकर पांडुरंग पंडित के समान और कोई पंडित उन्होंने पूरे देश में नहीं देखा है, होल ऑफ इंडिया। ये स्वामी विवेकानंद सर्टिफिकेट दिया था। अत्यंत विद्वान थे और इसीलिए स्वामी विवेकानंद कहीं भी तीन दिन से ज़्यादा नहीं रुकते थे, वहाँ चार महीने रुक गए पोरबंदर में। बाद में ये सब बातें बोलेंगे। तो यहाँ पर इसके बाद वहाँ पर तीन चार दिन और रहे पोरबंदर उनके साथ। फिर उसके बाद में स्वामी जी चले गए जूनागढ़ और इधर ये चले गए उन्होंने अखंडानंद जी महाराज चले गए काठियावाड़ की तरफ। काठियावाड़ माने ये Rajkot की तरफ। तो जेतपुर Rajkot के पास भी है, यहाँ से एक घंटे का जर्नी है, पचास साठ माइल होगा। तो जेतपुर, जेतपुर गए, Rajkot आए और गोंडल, जेतपुर से Rajkot आते समय गोंडल बीच में आता है। तो इस प्रकार से ये सब जगह पर गए और फिर वहाँ से गए Jamnagar. तो Jamnagar जब जा रहे थे Rajkot से, तो बहुत बड़ा टेरिबल स्टॉर्म, बहुत बड़ा तूफान आया। तो कैसे भी करके बच करके पहुँच गए Jamnagar. Jamnagar में वहाँ पर उस समय उसका नाम नवानगर भी था। एक साल से ज़्यादा रुक गए, लगभग एक साल रुक गए। तो ये अद्भुत कहानी, एक साल उन्होंने क्या किया अत्यंत संक्षेप में। तो उन्होंने बाद में खुद ने ही पूरा कहा था, अपनी आत्मकथा में लिखते हैं कि सेवा व्रत का प्रारंभ, बहुत बड़ा सेवा व्रत किया, रामकृष्ण मिशन का फर्स्ट रिलीफ उन्होंने किया है। पूरा सेवा व्रत स्वामी विवेकानंद की भावनाओं को सबसे पहले मूर्त स्वरूप Swami Akhandananda जी ने दिया है, उसको भी बाद में देखेंगे। ये सेवा व्रत जो Swami Akhandananda जी ने मूर्त स्वरूप दिया, उसका प्रारंभ हुआ बोलते हैं Jamnagar में, और उसका विकास हुआ राजपूताना में, खेतड़ी वगैरह आसपास में गाँवों में, और उसकी परिणति हुई मुर्शिदाबाद में।
बाद में संक्षेप में इसको देखेंगे। फिर वहाँ पर पहले चार महीना वे उस समय चातुर्मास शुरू हो गया था। आप लोग को मालूम है कि चार महीने, वो जो वर्षा के चार महीने, ये संन्यासी लोग उस समय बाहर जो भी परिव्राजक रहते हैं वो एक जगह पर टिक जाते हैं, एक जगह उनको रहना पड़ता है, चातुर्मास बिताना पड़ता है। तो चातुर्मास बिताने के लिए उन्होंने वहाँ पर गए और उस समय धन्वंतरी धाम में वो चार महीना रहे। धन्वंतरी धाम में मणिशंकर विठ्ठल जी वैद्य, ये बहुत बड़े सचमुच के आयुर्वेद वैद्य थे, बहुत बड़े। ये मणिशंकर विठ्ठल जी वैद्य के साथ वो रहे और वहाँ पर उनके बहुत दिनों की जो इच्छा थी वो उन्होंने पूर्ण की। कौन सी इच्छा? चरक सुश्रुत संहिता का उन्होंने गहन अध्ययन किया, क्योंकि ये Jamnagar है वो आयुर्वेद का मानो जन्मस्थान, उसका सैकड़ों साल, हजारों सालों से। तो ये Jamnagar में जाकर के उनको सब कुछ, इतने बड़े वैद्य मिल गए, सब कुछ संहिता मिल गई। तो चरक सुश्रुत संहिता का उन्होंने अध्ययन शुरू किया और उस मनीष, ये जो धन्वंतरी धाम के पास में एक चतुष्पाठी इन्होंने शुरू की थी मणिशंकर विठ्ठल जी वैद्य ने। चतुष्पाठी में गरीब बच्चों को संस्कृत पढ़ाया जाता था और बाकी सब पढ़ाया जाता था। तो वो भी इतनी उम्र में एक बच्चा बन गए, <clears throat> बच्चे बन गए और वो भी संस्कृत सीखने लगे। जो संस्कृत तो बहुत अच्छी तरह जानते थे, पर एक विशेष प्रकार के जो शास्त्र उनको पढ़ने की इच्छा थी वो उन्होंने चतुष्पाठी में वो भी उन्होंने शुरू कर दिया। और एक नई बात उन्होंने देखी कि ये जो बच्चे थे बहुत गरीब थे बेचारे, इधर उधर से आते थे, भूखे रहते थे, भूखे पेट वो संस्कृत पढ़ते थे सारा दिन, तो उनको अच्छा नहीं लगता था। फिर उन्होंने अन्न सत्र शुरू करवाया, इनको पूछ कर, इनको बोल करके अनुरोध किया, मणिशंकर विठ्ठल जी को अनुरोध करके अन्न सत्र शुरू किया। अब वहाँ पर एक बड़ा आश्रम था, उसका नाम था ब्रह्मचारी का आश्रम। नाम ब्रह्मचारी का आश्रम, पर ये जो ब्रह्मचारी थे वो वृद्ध हो गए थे और उनका, उन पर उस समय राजा थे जामा, जामा विभा, जामा विभा से Jamnagar हुआ। ये जो पहले तो नवानगर नाम था, तो ये जामा विभा ये ब्रह्मचारी को बहुत प्यार करते थे, इसलिए उन्होंने उनको बहुत ज़मीन दी थी, बहुत पैसा दिया था, बहुत संपत्ति दी थी। तो ये बहुत बड़ा आश्रम था, वैभवशाली आश्रम था ब्रह्मचारी जी का। और ये टॉम टॉम वगैरह उनको दिया था, घोड़ा गाड़ी ये सब भी दिया था। और ये जो जामा विभा जाम विभा ये जब जाते थे वहाँ से आश्रम से पा, पार होते थे, बोम बोम बोलते थे और ये ब्रह्मचारी जी अपनी खिड़की से बोल बोम बोम बोलते थे। इस प्रकार से चल रहा था। अभी इन्होंने ब्रह्मचारी ने देखा इतने अच्छे साधु आए हैं, विद्वान साधु हैं, पढ़े लिखे हैं, तो उन्होंने कहा कि देखिए अब मैं तो बूढ़ा हो चला हूँ, ये इतना सारा सब आश्रम क्या होगा, मैं आपके नाम पे लिख देता हूँ और अब आप ही इस आश्रम को चलाइए, ऐसा उन्होंने कहा। तो अखंडानंद जी महाराज हाथ जोड़ लिए, बोले मैं, मैं ये सब इसके लिए मैं तो अपने भगवान के लाभ के लिए निकला हूँ, ये सब तो मेरे ये सब माया तो मुझे पसंद नहीं है, मैं वो माया तो मैं चल ले नहीं सकता। और फिर उन्होंने कहा साधु तो चलता भला, पानी तो बहता भला, मैं तो आया हूँ कुछ दिनों के लिए, तो उसमें ये तो नहीं होगा करके उन्होंने वो ऑफर नहीं लिया। फिर ये जो उस समय एक टोकरा स्वामी थे, टोकरा स्वामी की भी बातें उन्होंने अपनी स्मृति कथा में लिखी है, वो दक्षिण भारत के थे, उनके बारे में लिखा है। रंजीत सिंह जी के बारे में लिखा है। रंजीत सिंह जी ये जो जाम विभा थे उनके एडॉप्टेड सन थे। जाम विभा को कोई संतान नहीं थी, तब उन्होंने रंजीत सिंह जी को एडॉप्ट किया था। उसके बाद में उनकी मुस्लिम जो रानी थी उनको एक लड़का हुआ, तो फिर झगड़ा जोरदार शुरू हो गया, वो तो होना ही था। तब रंजीत सिंह जी चले गए इंग्लैंड। इंग्लैंड में जा कर के उन्होंने क्रिकेट भी सीखा <clears throat> और ये शासन भी उन्होंने अपने हाथ में ले, ले लिया। ब्रिटिश गवर्नमेंट से उन्होंने मदद ली। ये रंजीत सिंह जी बहुत बड़े क्रिकेटर हुए, ऐसे अद्भुत क्रिकेटर हुए। ब्रिटिश, ब्रिटिश जो सब प्लेयर लोग तो बोले कैसे इनमें ऐसी कला कैसे आ गई, अरे क्रिकेट गेम तो हमारा है और रंजीत सिंह ऐसे मारता है, ऐसे बैटिंग करता है कि उनको समझ में नहीं आ रहा था कैसे इस प्रकार से टैलेंटेड हो सकता है। ये रंजीत सिंह के नाम से अभी रणजी ट्रॉफी चल रही है हमारे देश में। समझ जाइए कितने बड़े महान बैट्समैन थे उस समय के ज़माने में, कोई उनको ट्रेनिंग नहीं थी। आजकल के बैट्समैन लोगों को कितनी ट्रेनिंग देते हैं, नेट प्रैक्टिस कराते हैं, कितना वो होता है, कुछ नहीं, अपने ही वो सीखे थे। तो ये रंजीत सिंह जी की बात, वो रंजीत सिंह जी Jamnagar के थे। वहाँ पर Jamnagar में बहुत अच्छे अच्छे मंदिर थे, वहाँ अखंडानंद जी महाराज जाया करते थे। एक भीड़भंजन शिव जी का मंदिर था, सोमवार को अचूक वहाँ जाते थे। एक कल्याण जी का विष्णु मंदिर था, वहाँ जाते थे। एक बेचरबाई देवी का मंदिर था। ये भीड़भंजन शिव जी का तो बहुत बड़ा मंदिर था और कई लोग वहाँ पर रोज दर्शन करने के लिए आते थे, विशाल। बेचरबाई देवी का छोटा सा मंदिर था और छोटी सी मूर्ति थी, पर ये अखंडानंद जी महाराज को वहाँ अच्छा लगता था। वहाँ पर जाकर के वो लोग जो प्रार्थना करते थे, ये भक्त लोग बेचरबाई देवी का, बेचरबाई रे हूँ जेवो ने तेवो छूं तमारो। गुजराती में प्रार्थना है, बेचरबाई रे हूँ जेवो ने तेवो छूं तमारो। स्वामी अखाण जी बोला कि इसका मीनिंग बताओ। जब वो मीनिंग समझ लिए कि बेचरबाई माने देवी को बोलते हैं, बेचरबाई रे हे देवी हूँ जेवो ने तेवो छूं, हूँ तो तमारो छूं। मैं जैसा भी होऊंगा माँ, मैं तो तुम्हारा ही हूँ। ये आदि शंकराचार्य की बात, कुपुत्रो जायते क्वचदि कुमा क्वचदि भी कुमाता न भवती, उसी प्रकार का भाव है। माँ जैसा हूँ मेरे को स्वीकार कर लो। अखंडानंद जी महाराज के आंसू में, आंख में आंसू आ गए। इतनी भक्ति भाव से ये लोग प्रार्थना कर रहे थे और उसकी जो भीतर की भावना ये समझ करके, तो छोटा सा मंदिर था फिर भी वहाँ भी बहुत जाते थे अखंडानंद जी महाराज, और कल्याण जी विष्णु मंदिर में जाते थे। अब वहाँ पर जब चतुर्मास पूरा हो गया तो उसके बीच में उनकी मुलाकात हुई शंकर जी सेठ से। ये बैंकर थे, बहुत बड़े धनवान व्यक्ति थे और विधुर थे। उनकी पत्नी की मृत्यु हो गई थी, संतान कोई नहीं थी। उनके दो भतीजे थे, दो भतीजी थी और एक भाभी थी। ये सब एक साथ रहते थे। बहुत आलीशान मकान था, ये सब था, बहुत पैसा था उनके पास और बहुत ही भले दिल के थे, नेक दिल के थे। हृदय उनका विशाल था और सदाव्रत था। कोई भी आएगा तो खाना देना, ये करना, वो करना और भिक्षा देना। इधर जब इन्होंने अखंडानंद जी महाराज का जीवन देखा, सारा दिन शास्त्र पाठ कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, भजन कर रहे हैं, जप ध्यान कर रहे हैं, बहुत ही प्रसन्न हो गया। तो उन्होंने कहा अभी आपका चातुर्मास तो यहाँ हो गया, अब मेरे यहाँ पर चलिए। तो अपने घर ले गए ये शंकर सेठ जी। अब शंकर जी सेठ के यहाँ जब गए तो उन्होंने वहाँ पर उनको थोड़ा पेट में थोड़ी तकलीफ हुई, क्योंकि यहाँ घी इतना ज़्यादा खाने का उनको, उनकी आदत नहीं थी। बंगाल में लोग ज़्यादा घी नहीं खाते, गुजरात में इतना घी खाते थे उस समय, अभी तो अभी कुछ कम हुआ है। तो उससे उनका पेट खराब हो गया। तो फिर उन्होंने उनके लिए स्पेशल डाइट की तैयार व्यवस्था की और एक गाय रखी खास अखाड़ा जी महाराज के लिए, शंकर जी सेठ ने, ताकि उनको गाय का दूध मिलता रहे। इस प्रकार से उनकी व्यवस्था विशेष बहुत प्रकार से व्यवस्था की। फिर सदाव्रत उन्होंने खोला अखंड जी महाराज के कहने पर, गरीबों को ये देने के लिए। अब इन्होंने देखा कि Swami Akhandananda जी ने देखा कि वहाँ पर दो भतीजे दो भतीजी है, ये भाभी है, ये सब तो अच्छे बड़े मज़े से रहते हैं। और सेठ जी की, शंकर सेठ जी की खुद की माँ बुढ़िया, उसको कोई देखता नहीं। वो बेचारी खुद इतनी उम्र में अपने कपड़े खुद धोती है, सब कुछ देती है। एक बार तो कपड़े धोते धोते गिर पड़ी। तब अखंड जी महाराज को बड़ी दया आई। फिर उन्होंने शंकर जी सेठ को कहा कि सेठ जी ये क्या हो रहा है, आपकी सगी माँ इस प्रकार से नौकरानी के समान रह रही है आप ही के घर में।
तो उन्होंने कान पकड़ा, नहीं नहीं आपकी बात सच है, अब ये लोग उसको ठीक नहीं रख रहे हैं, मैं कुछ बोलने जाता हूँ तो सुनते नहीं हैं। बोले नहीं नहीं ये तो ठीक नहीं है, आपकी सगी माँ को आप नहीं रखेंगे तो कौन रखेगा? तो बोले आप बोलिए मैं कहूँगा। बोले रोज़ सुबह जा कर के, रोज़ सुबह आकर के माँ को प्रणाम करना, घुटने टेक करके। ये हमारी बंगाल की कस्टम है, आप लोग गुजरात में कैसे माँ बाप को इस प्रकार से आप नेग्लेक्ट करते हैं, हम तो समझ में नहीं पाता है। Swami Akhandananda जी बोलते हैं आज से सौ साल पहले, अभी तो सब जगह एक ही बात हो गई, कोई माँ बाप को देखता नहीं ओल्ड एज होम में। तो उस समय अखंडानंद जी सिखाया उनको कि आप सदगृहस्थ हैं, सदगृहस्थ होने के नाते आपका कर्तव्य है माता पिता का, माता पिता को आदर देना, उनको उनकी देखरेख करना। रोज़ सुबह जा कर के प्रणाम कीजिए उनको और कुछ उनको ये, ये दीजिए, प्रणामी दीजिए और पूछिए कि आपको कोई, कोई तकलीफ है या नहीं। तो फिर उन्होंने शुरू किया तो माँ के आंख में से आंसू निकल गए कि कभी ऐसा नहीं हुआ था, और ये सेठ जी रोज आकर के प्रणाम करते हैं। चवन्नी, उस समय चवन्नी बहुत हुआ करती थी, चवन्नी माने चार आना, एक आने में ही, एक पैसे में ही कितना सारा खाना आ जाता था। चवन्नी रोज रखते थे उनके चरणों में और बोलते थे माँ कुछ है कि नहीं। माँ तो बेचारी आनंद से ये हो गई कि ये Swami Akhandananda जी महाराज के आने से मेरे दिन फिरे। परंतु इधर इनको तो ज्वाला लग गई, दो भतीजे, दो भत, दो भतीजियाँ, अब इनके तो खुद संतान नहीं थी, ये तो केवल राह देख रहे थे कब सेठ जी मरे और सारी प्रॉपर्टी हमारी हो जाए, केवल उसके मरने की ही राह देख रहे थे ये सब लोग। इनकी नज़र केवल उनकी धन संपत्ति पर थी, ये एकदम मटेरियलिस्टिक थे। तो इनको तो ये सब अच्छा नहीं लगा। अरे माँ अभी किस काम में आने वाली, ये बूढ़ी माँ, तो उसको तो रिजेक्ट करके रखा था, अब उसका इम्पोर्टेंस शुरू हो गया। एनीवे, अब इससे भी आगे सुनो, अब इनके भतीजे भतीजी की हालत कितने के <laughs> क्यों इस प्रकार से लोग जलन में आ गए, उसके कारण है कई। एक तो ये माँ को इस प्रकार सम्मान देना शुरू किया, सदाव्रत शुरू किया, गरीबों को ज़्यादा से ज़्यादा उनको महत्व मिलने लग गया, धीरे धीरे के इनके पैसा सब गरीबों में जाने लग गए। ये कैसे उनसे सहन होता। इसमें इन्होंने और क्या किया कि महाराज के लिए, अखंड जी महाराज के मनोरंजन के लिए एक गायक को रखा। गायक ब्राह्मण, नागर ब्राह्मण था गायक, उसका नाम था मूलजी। ये मूलजी को रखा क्यों? मूलजी ने स्वामी विवेकानंद को भजन सुनाए थे। और वही मूल जी Swami Akhandananda जी को भजन सुनाएगा तो अखंडानंद जी महाराज तो बहुत प्रसन्न हो गए। अरे जिस बोलते हैं ये मूलजी का गान सुन करके स्वामी विवेकानंद प्रसन्न हो गए थे। फिर उन्होंने तीन गाने उसके पास से स्पेशल गवाए थे उनके पास बारंबार। और कौन से तीन गाने? शशधर तिलक भाल, शिव जी के ऊपर है शशधर तिलक भाल। दूसरा प्रभु मेरे अवगुण चित न धरो, और तीसरा दया निधे तेरी गति लखी न परे। ये गाने जो स्वामी विवेकानंद ने, उसमें से दो गाने तो उन्होंने, हमको मालूम है, खेतड़ी में उस नर्तकी के पास से उन्होंने सुने थे और अपनी नोट डायरी में लिख रखे थे। यही गाने उन्होंने मूलजी गायक के पास से करवाए। तो इसलिए ये, अ, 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 इसलिए ये जो है, अ, मूलजी के पास, मूलजी गायक उन्होंने रख लिया था और अखंडानंद जी महाराज उससे बहुत ही प्रसन्न हुए। अब इनको और भी ज़्यादा तकलीफ हुई। अरे एक सन्यासी के मनोरंजन के लिए, उसके आनंद के लिए इतना रुपया देना, रोज एक गायक आएगा उनका भजन सुनाएगा, ये तो हद होती है। हमारा पैसा तो इसमें ख़त्म ही हो जाएगा, कुछ बचेगा नहीं लगता है जब तक ये सन्यासी यहाँ रहेगा। अब इधर तो अखंडानंद जी महाराज ने देखा कि ये लोग का जो बिहेवियर देखा, भतीजे भतीजे का, लगा कि मैं कांटे के समान इनको लग रहा हूँ, तो काहे को ये सब करना भाई। तो उन्होंने एक बार कहा, सेठ जी अब मेरा चार मास तो पूरा हो गया है, अब मुझे आप छुट्टी दीजिए, मैं जाना चाहता हूँ। और सेठ जी का तो इतना अटैचमेंट हो गया था ये अखंडानंद जी महाराज में, वो तो रोने लग गए। नहीं मैं आपको कहीं नहीं छोड़ूंगा, मैं बिल्कुल नहीं आपको नहीं छोड़ने वाला हूँ, आपको जो चाहिए ऐसा करता हूँ, आपके लिए मैं आश्रम बना देता हूँ, मैं ब्रह्मानंद जी महाराज आपके जो अध्यक्ष प्रेसिडेंट हैं उनको मैं लिख देता हूँ, इनको यहाँ रख दिया, एक बहुत बड़ी आश्रम आपको बना देता हूँ, बहुत सुंदर मंदिर बना दूंगा रामकृष्ण देव का, और पर आपको मैं छोड़ने वाला नहीं हूँ। अखंडानंद जी महाराज बोले, सोचे अरे यार ये तो बड़ी झंझट में पड़े, अरे उधर माँ बाप की माया छोड़ करके आया तो ये दूसरी माया सेठ जी की माया में फंसा क्या, अब क्या करना, पर जा नहीं पाते हैं। फिर कैसे भी करके उन्होंने आ, सोचा कि अभी कहाँ से निकला जाए। जब ये सब सुना तो अब सोच सकते हैं ये इनके भतीजे भतीजे की हालत, मूल जी गायक को रखा, अभी ये ज़्यादा रहेगा तो ये आदमी रहेगा तो ये तो पूरा पूरा आश्रम दे बना दे देगा, मंदिर में बना देगा रामकृष्ण देव का, तो पैसा तो हमारे लिए तो कुछ बचेगा ही नहीं।
अब एक दिन फिर उन्होंने क्या किया कि अंत में फिर उनको रह नहीं गए। वो रोज़ अखंडानंद जी महाराज कॉफ़ी पीते थे, तो एक बार कॉफ़ी पीने लग गए। कॉफ़ी जब पिए उसके बाद में ऐसी उनको लूज मोशन शुरू हुआ कॉफ़ी पीने के बाद, तो चार दिन तक पड़े रहे बिस्तरे पर और तुरंत फिर झंडू भट्ट को बुलाया गया। झंडू भट्ट की बातें बाद में करेंगे, बहुत ही इंटरेस्टिंग बातें। झंडू भट्ट आए तुरंत दौड़ करके, उन्होंने उनको दवाई दिया, कैसे बेर कर उनको जान बचाई, जान जाने ही वाली थी। उसके बाद में फिर आ, वो झंडू भट्ट के यहाँ चले गए। झंडू भट्ट के यहाँ चले चले गए तो सेठ जी बहुत रोने लग गए। तो बोले नहीं नहीं, मैं वहाँ पर ट्रीटमेंट करके मैं तो यहीं रहूँगा, Jamnagar में रहूँगा, रोज़ हम लोग मिलकर रहेंगे, पर अभी मेरे को ट्रीटमेंट के बाद जाना पड़ेगा। उस बहाने वहाँ पर गए। अब झंडू भट्ट के यहाँ गए तो थोड़े फिर एक दो दिन जब ठीक हो गए तो सेठ जी से मिलने आए। तो सेठ जी तो फिर रोने लगे, देखिए आपके जाने के बाद मुझे बिल्कुल अच्छा लगता है, आज ये कॉफ़ी सेट है ना, ये मैं जब देखता हूँ तो आपकी बहुत याद आती है, तो अंतिम बार आप कॉफ़ी पी लीजिए। तो फिर से कॉफ़ी मंगाई, फिर से कॉफ़ी मंगाई, जहाँ थोड़ा सा पिया फिर से वही वाला टेस्ट उनको लगा, तो फिर दौड़ करके भागे, भाग करके उनको झंडू भट्ट के यहाँ भागे। झंडू भट्ट ने फिर से उनको बचाया। फिर उन्होंने बोला देखो ये आपको मालूम, मैं उस समय नहीं बोला, पर ये उन्होंने जहर मिलाया था कॉफ़ी में। तो अखंडानंद जी महाराज मानने को तारी तैयार नहीं हुए। तो उन्होंने कौन सा उसमें बीज मिलाया था बोल दूं, ऐसा करके उन्होंने बीज बताया, तो भी नहीं माने। तो बोले देखो यही बीज था, थोड़ा सा खाया तो लगा हाँ वही प्रकार का टेस्ट था, पर इतना थोड़ा सा टेस्ट किया उसे में फिर से लूज मोशन शुरू हुआ, इतना सा टेस्ट किया। तब उनको पता पड़ा हाँ भाई ये तो मुझे पूरा डिस्पैच करने की बात थी स्वर्ग में। <laughs> स्वर्ग ये स्वर्ग धाम में भेजने की बस पूरी व्यवस्था ये सेठ जी के परिवार वालों ने कर दी थी। तो सेठ जी को उन्होंने कुछ नहीं बताया, पर बाद में सेठ जी को मिलते थे पर दूर से रहते थे। तो इस प्रकार से वहाँ पर ये Jamnagar का जो अखंडानंद जी महाराज का जो रहना है वो अद्भुत, वहाँ पर इतनी अच्छी, इतनी इम्पोर्टेंट और इतनी महत्वपूर्ण घटनाएं घटी हैं। बाद में स्वामी विवेकानंद को जब उन्होंने बताया, स्वामी विवेकानंद ने बोला अरे गंगा तू बेवकूफ़ है, अरे इतना अच्छा मंदिर बना देता सेठ जी, और वो ब्रह्मचारी आश्रम अपना बढ़िया आश्रम बनता था, हमारा रामकृष्ण मिशन का कितना बड़ा सेंटर बन जाता Jamnagar का, तू क्या बेवकूफ़ के समान सब ना बोल दिया। <laughs> अब हम लोग को भी लगता है होता तो अभी Jamnagar में हमारा कोई सेंटर नहीं है, है नॉन ऑफिशियल सेंटर है, छोटा सा सेंटर है उधर, हमारे भक्त लोग चलाते हैं, ज़मीन भी है, छोटा सा आश्रम भी है, पर ये ब्रह्मचारी का आश्रम का मिल जाता और सेठ जी का बड़ा मंदिर बन जाता रामकृष्ण देव का, तो Jamnagar की एक रौनक अलग होती। तो जो जो भी हुआ कोई बात नहीं, अभी ये बाकी की बातें कल करेंगे, यहाँ समाप्त करें। ओम शांति शांति शांति। हरि ओम तत्सत। श्री रामकृष्णार्पणमस्तु।